मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार हमारा देश इन दिनों एक तरफ वर्षा का आनन ले रहा है तो दूसरी तरफ हिंदुस्तान के हर कौने में किसी ने किसी प्रकार से उत्सव और मेले दिवाली तक सब कुछ यही चलता है और शायद हमारे पूर्वजों ने रित्वी चक्र, अर्थ चक्र और समाज जीवन की ववस्था को बख खुबी इस प्रकार से ढाला है कि किसी भी परिस्तिती में समाज में कभी भी ललनेस ना आये पिछले दिनों हम लोगों ने कई उत्सव बनाये कल हिंदुस्तान भर में स्री क्रश्ट जन्म महत्सव बनाया गया कोई कल पना कर सकता है कि कैसा व्यक्तित्म होगा कि आज हजारों साल के बाद भी हर उत्सव नयापन लेकर के आता है नई प्रेरणा लेकर के आता है नई उर्जा लेकर के आता है और हजारों साल पुराना जीवन ऐसा कि जो आज भी समस्याओं के समाधान के लिए उधारन दे सकता हो प्रेरणा दे सकता हो, हर कोई व्यक्ति, स्रीकर्ष्ण के जीवन में से वर्तमान की समस्याओं का समाधान ढूंट सकता है, इतना सामर्थ होने के बावजुद भी, कभी वो रास में रम जाते थे, तो कभी गायों के बीच, तो कभी गवालों के बीच, कभी खेल कुद करना, तो कभी बाउसरी बजाना, न जाने विविदताओं से भरा ये व्यक्तित्व, अप्रतीम सामर्थ का धनी, लेकिन समाज सकती को समर्पित, लोग संग्राहक के रूप में नए किर्तिमान प्रसाभित करने वाला व्यक्तित्व, मित्रता कैसी हो, तो सुदामा वाली घटना क बाउजुद भी सार्थी का काम स्विकार कर लेना, कभी चटान उठाने का, कभी भोजन के पत्तर उठाने का काम, यानि हर चीज में एक नयापन सा महसूस होता है, और इसलिए आज जब मैं आप से बात कर रहा हूं तो मैं दो मोहन के दरब मेरा ध्यान जाता है, एक सुदर सुदर्सन चक्रधारी मोहन, तो दूसरे चर्खाधारी मोहन, सुदर्सन चक्रधारी मोहन, यमुना के तट को छोड़ करके, गुजरात में समंदर के तट पे जाकरके, दुवारिका की नगरी में स्थीर हुए, और समंदर के तट पर पैदा हुए मोहन, यमुना के तट पर आकर के दिल्ली में जीवन के आखरी सांस लेते हैं सुदर्सन चक्रधारी मोहन ने उस समय की स्थीतियों में हजारों साल पहले भी युद्ध को टालने के लिए संगर्ष को टालने के लिए अपनी बुद्धी का अपने कर्तव्य का अपने सामर्थ का अपने चिंतन का भर्सक को प्योग किया था और चर्खाधारी मोहन ने भी तो एक ऐसा रास्था चुना स्वतंत्रता के लिए मानिविये मुल्यों के जतन के लिए व्यक्तित्व के मूल तत्व को सामर्थ देश के लिए आजहादी के जंग को एक ऐसा रूप दिया ऐसा मोड दिया जो पूरे चड़ाओ के बीच मुश्कर आते हुए आगे बढ़ने का महत्व हो यह हम भगवान कृष्ण के संदेश से सीख सकते हैं और इसलिए तक सिर्कृष्ण जगदभुर्यू के रूप में भी जाने आए कृष्णम बंदे जगदगुरुम आज जब हम उत्सवों की चर्चा कर रहे हैं तब भारत एक और बड़े उत्सव की तैयारी में जुटा है और भारत ही नहीं पूरी दुनिया में भी उसकी चर्चा है मेरे प्यारे देश्वासियों मैं बात कर रहा हूँ महत्मा गांधी की एक सो पचासवी जैनती दो अक्तूबर 1869 पौरबंदर समद्र के तड़ पर जिसे आज हम किर्तिमंदीर कहते हैं उस छोटे से घर में एक व्यक्ति नहीं एक यूग का जन्म हुआ था जिसने मानव इतिहास को नया मोड दिया नए किर्तिमान सापित करवा दिये मात्मा गांधी से एक बात हमेशा जूड़ी रही एक प्रकार से उनके जीवन का वो हिस्सा बनी रही और वह थी सेवा सेवा भाव सेवा के पती कर्तव्य पराय रहता उनका पूरा जीवन देखे तो साउथापुरिका में उन समुधाय के लोगों के सेवा की जो नस्ली छोटी नहीं थी उन्होंने उन किसानों की सेवा के जिनके साथ चंपरण में भेदभाव किया जा रहा था उन्होंने उन मिलबद्दूरों की सेवा के जिने उचित मजदूरी नहीं दी जा रही थी उन्होंने गरीब, बेसहारा, कमजोर और भूखे लोगों की सेवा को प्रमणाओं को नश्ट करने के लिए स्वयम रक्त बित्त से ग्रस्त लोगों की सेवा खुद करते थे और स्वयम के जीवन में सेवा के माध्यम से उधारण प्रस्तूत करते थे सेवा उन्होंने शब्दों में नहीं जीकर के सिखाई थी सत्य के साथ गांधी का जितना अतूट नाता रहा है सेवा के साथ भी गांधी का उतना ही अनन्य अतूट नाता रहा है जिस किसी को जब भी जहां भी जरुरत पड़ी मात्मा गांधी सेवा के लिए हमेशा उपस्तित रहे उन्होंने नकेवल सेवा पर बल दिया बलकि उसके साथ जुड़े आत्मसुख पर भी जोड़ दिया सेवा सब्द की सार्थक्ता इसी अर्थ में है कि उसे आनंद के साथ किया जाए सेवा परमो धर्मह लेकिन साथ साथ उतकृष्ट आनंद स्वांतह सुखाय इस भाव की अनुभूती भी सेवा में अंतर नहीं था है ये बापू के जीवन से हम भली भाती समझ सकते हैं महत्मा गांदी अनगिनत भारतियों की तो आवाज बने ही लेकिन मानो मुल्य और मानो गरिमा के लिए एक प्रकार से वे वीश्व की आवाज बन गए थे महत्मा गांधी के लिए व्यक्ति और समाच, मानव और मानवता यही सब कुछ था चाहे आफरीका में फिनिक्स फार्म हो या टॉल्स्टोय फार्म, साबर्मती आसरम हो या वर्धा सब स्थानों पर अपने एक अनोखे अंदाज में समाच समवर्धन, कम्यूनिटी मोबिलाजेशन पर उनका हमेशा बल रहा हूँ मेरा भावती सवभागे रहा है कि मुझे पुझ्य महत्मा गांधी से जुड़ी कई महत्वपुन जगहों पर जा करके नमन करने का अवसर मिला है मैं कह सकता हूँ कि गांधी सेवा भाव से संगठन भाव को भी बल देते रहते थे समाज सेवा और समाज समवर्धन, कम्यूनिटी सर्वीस और कम्यूनिटी मुबिलाइजिशन कि यह हूँ भावना जिसे हमें अपने वहवारी जीवन में लाना है सही अर्थों में यही महत्मा गांधी को सच्ची सरधांजली है, सच्ची कार्यांजली है इस प्रकार के अउसर तो भहुत आते हैं, हम जुड़ते भी हैं, लेकिन क्या गांधी 150 ऐसे ही आकर के चला जाए हमें मंजूर है क्या जी नई देशवासियो, हम सब अपने आप से पूछें, चिंतन करें, मन्थन करें, सामुहिक रुप से बाचित करें हम समाज के और लोगों के साथ मिल करके, सभी वर्गों के साथ मिल करके, सभी आयू के लोगों के साथ मिल करके गाव हो शहर हो पुरूस हो स्त्री हो सब के साथ मिल करके समाज के लिए क्या करें एक व्यक्ति के इनाते मैं उन प्रयासों में क्या जोडूं मेरी तरफ से वैल्यू एडिशन क्या हो और सामुहिक्ता की एक अमनी ताकत होती है इस पूरे गांदी 150 के कारकमों में सामुहिक्ता भी हो और सेवा भी हो क्योंन हम मिल करके पूरा महला निकल पड़े अगर हमारी फुटबॉल की टीम है तो फुटबॉल की टीम फुटबॉल तो खेलेंगे ही लेकिन एकात गांदी के आदर सोग अनुरूप सेवा का काम भी कर करेंगे लेकिन लेडिज क्लब की सभी सखियां मिल करके कोई एक सेवा कार या साथ मिल करके करेंगे बहुत कुछ कर सकते हैं किताबे इखटी करें पुरानी गरीबों को भाटें ग्यान का प्रसार करें और मैं मानता हूं सायद 130 करोड़ दोएस वासियों अकबास 130 करोड़ कलपनाई है 130 करोड़ उपक्रम हो सकते हैं कोई सीमा नहीं है जो मन में आये बस सदिच्छा हो सदहेतु हो सदभाव हो और पूर्ण समर्पन भाव की सेवा हो और वो भी स्वांतह सुखाए एक अनन्य आनन्द की अनुभोती के लिए हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ महिने पहले मैं गुजरात में दांडी गया था आज हदी के आंदोलन में नमक स्क्रत्यागर दांडी एक बहुती बड़ा महत्वपुन टर्निंग पोइंट है दांडी में मैंने मात्मा गांदी को समर्फित अती आधुनिक एक म्यूज जगह की यात्रा जरूर करें यह कोई भी स्थान हो सकता है जैसे पोरबंदर हो साबरमति आस्रम हो चंपारण हो वर्धा का आस्रम हो और दिल्ली में महत्मा गांदी से जुड़े हुए स्थान हो आप जब ऐसी जगहों पर जाएं तो अपनी तश्वीरों को सोशल मिडिया पर साजा जरूर करें ताकि अन्य लोग भी उससे प्रेरित हों और उसके साथ अपनी भावनाओं को व्यक्त करने वाले दो चार वाक्य भी लिखिए आपके मन के भीतर से उठे हुए भाव किसी भी बड़ी साहित्य नचना से ज्यादा ताकत पर होंगे और हो सकता है आज क सारे कारक्मों प्रतियोगिताओं प्रदर्शन्यों की योजना भी बनाई गई है लेकिन इस संदर्ब में एक बात बहुत रोचक है जो मैं आपसे साजा करना चाहता हूँ बेनिस बिये नाले नाम का एक बहुत प्रसिद्ध आर्ट शो है जहां दुनिया भर के कलाकार जूटते हैं इस बार बेनिस बिये नाले के इंडिया पैवेलियन में गांधी जी की यादों से जुड़ी बहुत ही इंट्रेस्टिंग प्रदर्शनी लगाई गई इसमें हरीपूरा पैनल्स विशेश रूप से दिल्चस्प थे आपको याद होगा कि गुजरात के हरीपूरा में कॉंग्रेस का अधिवेशन हुआ था जहां पर सुभास चंद्र बोश के प्रसिडेंट इलेक्ट होने की घटना इतियास में धर्ज है इन आर्ट पैनल्स का एक बह ननलाल बोश को आमंत्रित किया था गांदी जी चाहते थे कि वे भारत में रहने वाले लोगों की जीवन सैली को कला के माध्यम से दिखाए और उनके इस आर्ट वर्क का प्रदर्शन अधिवेशन के दोरान हो ये वही ननलाल बोश है जिनका आर्ट वर्क हमारे समिधान की शोभा बढ़ाता है समिधान को एक नई पहचान देता है और उनकी उस कला साधना ने समिधान के साथ साथ ननलाल बोश को भी अमर बना दिया है ननलाल बोश ने हरिपुरा के आसपास के गाउं का दोरा किया और अंत में ग्रामेन भारत के जीवन को दरसाते हुए कुछ आ पर शुब कामनाओं के साथ हर हिंदुस्तानी से कोईन को संकल्प की में अपेक्षा करता हूं देश के लिए समाज के लिए किसी और के लिए कुछ न कुछ करना चाहिए यही बापू को अच्छी सच्ची प्रामारी कार्या इंजली होंगी माभारती के सपुतों आपको याद होगा कि पिछले कुछ सालों में हम दो अक्तुबर से पहले लगबग दो सपता तक देश भर में स्वच्चता ही सेवा अभियान चलाते हैं इस बार यह 11 सितंबर से शुरू होगा इस दोरान हम अपने अपने घरों से बहार निकल कर स्रमदान के जरिये महत्मा गांदी को कार्यांजली देंगे गर हो या गलिया चौक चौराय हो या नालिया स्कूल कॉलेज से लेकर सभी सारवजनिक स्थलों पर स्वच्चता का महा अभियान चलाना है इस बार प्लास्टिक पर विशेश जोड देना है पंदरा अगस को लाल के लिए से मैंने ये कहा कि जिस उत्साव और उर्जा के साथ सवा सो करोड देश वास्यों ने स्वच्चता के लिए अभियान चलाया खुले में सौच से मुक्ति के लिए कारे किया उसी प्रकार हमें साथ मिलकर सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तिमाल को खत्प करना है इस मुहिम को लेकर समाज के सभी वर्गों में उत्सा है मेरे कई व्यापारी भाईयों बहनों ने दुकान में एक तक्ति लगा दिया एक प्लेकार लगा दिया है जिस पर यह लिखा है कि ग्राहक अपना थैला साथ लेकर के ही आएं इससे पैसा भी बचेगा और परियावरन के रक्षा में वे अपना योगदान भी दे पाएंगे इस बार दो अक्तूबर को जब बापू की एक सो पचासवी जैनती मनाएंगे तो इस अवसर पर अम हम उन्हें न केवल खुले में सोच से मुक्त भारत समर्पित करेंगे बलकि उस दिन पूरे देश में प्लास्टिक के खिलाफ एक नए जनांदोलन की नीव रखेंगे मैं समाज के सभी वरगों से हर गाउं, कश्बे और सहर के निवास्यों से अपील करता हूँ, करबद प्रार्थना करता हूँ कि इस वर्ष गांदी जैनती एक प्रकार्थ हमारी इस भारत माता को प्लास्टिक कच्रे से मुक्ति के रूप में हम मनाएं दो अक्तुबर विशेश दिवस के रूप में मनाएं, मात्मा गांदी जैनती का दिन एक विशेश स्रमदान का उत्सव बन जाए, देश की सभी नगरपाली का, नगर निगम, जिला प्रशासन, गराम पंचयत, सरकारी, गेख सरकारी, सभी व्यवस्ताएं, सभी संगठन, एक-एक नागरिक, हर किसी से मेरा अनुरोध है, कि प्लास्टिक कच्रे के कलेक्शन और स्टोरेज के लिए उचीत ववस्ता हो, मैं कॉर्पोरेट सेक्टर से भी अपील करता हूं, कि जब यह सारा प्लास्टिक वेश एकठा हो जाए, तो इसके उचीत निस्तारन हेतु पारिये भी पुरा कर सकते हैं, बस संकल पर चाहिए, प्रेणा के लिए इदर उदर देखने की जरोत नहीं है, गांदी से बड़ी प्रेणा क्या हो सकती है, मेरे प्यारे देश्वासियों, हमारे संस्क्रिट सुभासित एक प्रकार से ज्ञान के रत्न होते हैं, हमें जीव पुन बात को सपर्ष करना चाहता हूं, और ये सद्यों पहले लिखी गई बाते हैं, लेकिन आज भी इसका कितना महत्व है, एक उत्तम सुभासित है, और उस सुभासित में कहा है, पृत्व्याम त्रिनी रत्नानी, जलम अन्नम सुभाशितम, मुडे है पाशान रत्द संग्या प्रदियते, याने की पृत्वी में जल, अन्न और सुभासित यह तिन रत्ना है, मुर्ख लोग पत्थर को रत्ना कहते हैं, हमारी संस्कृति में अन्न की बहुत अधिक महिमा रही है, यहां तक कि हमने अन्न के ज्ञान को भी विज्ञान में बदल दिया है संतुलित और पोशक भोजन हम सभी के लिए जरूरी है, विशेश रुप से महिलाओं और नवजात सिशुओं के लिए, क्योंकि यही हमारे समाज के भविश्य की नीव है पोशन अभियान के अंतरगत पूरे देश भर में आधुनिक वैज्ञानिक तरीकों से पोशन को जन आंदोलन बनाया जा रहा है, लोग नए और दिल्चस्प तरीकों से कूपोशन से लड़ाई लड़र हैं कभी मेरे ध्यान में एक बात लाई गई थी, नासिक के अंदर मुठी भर धान्या एक बड़ा अंदोलन हो गया है इसमें फसल कटाई के दिनों में आंगनवाडी सेविकाएं लोगों से एक मुठी अनाज एकटा करती हैं इस अनाज का उपयोग बच्चों और महिलाओं के लिए गर्म भोजन बनाने में किया जाता है इसमें दान करने वाला व्यक्ती एक प्रकार से जागरुक, नागरिक, समाच, सेवक बन जाता है इसके बाद वो इस धे के लिए खुद भी समर्पित हो जाता है उस अंदोलन का वो एक सिफाही बन जाता है हम सभी ने परिवारों में हिंदुस्तान के हर कौने में अन्प्राशन समस्कार के बारे में सुना है ये समस्कार तब किया जाता है जब बच्चे को पहली बार ठोस आहर खिलाना शुरू करते हैं लिक्विड फूड नहीं सॉलिड फूड गुजरात ने 2010 में सोचा कि क्यों ने अन्प्राशन समस्कार के अउसर पर बच्चों को कॉम्प्लिमेंट्री फूड दिया जाए ताकि लोगों को इसके बारे में जागरूख किया जा सके यह एक बहुत शांतर पहल है जीते हर कहीं अपनाए जा सकता है कई राज्यों में लोग तीथी भोजन अभियान चलाते हैं, अगर परिवार में जन्म दीन हो, कोई शुब दीन हो, कोई स्मृती दिवस हो, तो परिवार के लोग पॉस्टिक खाना, स्वादिस्ठ खाना बना करके आंगनवाडी में जाते हैं, स्कूलों में जाते हैं, और प का अध्भुत मिलन नजराता है साथियों ऐसी कई सारी छोटी छोटी चीजे हैं जिससे हमारा देश कुपोशन के खिलाब एक प्रभावी लड़ाई लड़ सकते हैं आज जागरुकता के अभाव में कुपोशन से गरीब भी और संपन भी दोनों ही तरह के परिवार प्रभावी थे पूरे देश में सितंबर महिना पोशन अभियान के रुपे मनाया जाएगा आप जरूर इससे जूड़िए जानकारी लीजिए कुछ नया जोड़िए आप भी योग्यान दीजिए अगर आप एकाध व्यक्ति को भी कुपोशन से भाहर लाते हैं मतलब हम देश को कुपोशन से भाहर लाते हैं हलो सर्व मेरा नाम श्रश्टी विग्या और मैं सेकिंड यर्की स्टुड़न्ट हूँ तर मैंने ट्वेलगर्स को आपका एपिसोड देखा तर विए गिल्स के साथ इसमें आपाए थे तो सर मुझे वापका एपिसोड देखके बहुत अच्छा लगा फस्ट अफोल तो यह सुनके बहुत अच्छा लगा कि आपको हमारे नीचर, वार्ड लाइफ, और इंवार्मेंट की कितनी ज़्यादा पिकर है, कितनी ज़्यादा कियर है और सर मुझे बहुत अच्छा लगा आपको इस नए रूप में एक एडवेंचरिस रूप में देखके सर मैं जानना चाहूंगी कि आपको इस एकिसोड के दुरान एक्स्पीरेंस कैसा रहा और सर लास्ट में एक और बात एड़ करना चाहूंगी कि आपका फिटनेस लेवल देखके हम जैसे यंक्सर बहुत जादा इंप्रेस और बहुत जादा मोटिवेट हुएं आपको इतना फिटन फाइंड देखके सरुष्टी जी आपके फोन कॉल के लिए धन्यवाद आपकी ही तरह हर्याना में सोहना से केके पांडे जी और सूरत की एश्वद या सर्मा जी के साथ कई लोगों ने डिस्कवरी चेनल पर दिखाए गए मैन वर्सिस वाइल एपिसोड के बारे में जानना चाहा है इस बार जब मन की बात के लिए मैं सोच रहा था तो मुझे पक्का भरोसा था कि इस विशे में बहुत सारे सवाल आएंगे और हुआ भी ऐसा ही और पिछले कुछ हपतों में म लोगों से मिला हूँ वहां मैन वर्सिस वाइल का भी जिक्र आही जाता है इस एक एपिसोड से मैं न सिर्फ हिंदुस्तान दुन्या भर के युवाओं से जुड़ गया हूं मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि युवा दिलों में इस प्रकार से मेरी जगब बन जाएगी मैं मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि हमारे देश के और दुनिया के युवा कितनी विविद्रता परी चीजों की तरफ ध्यान देते हैं मैंने भी कभी सोचा नहीं था कि कभी दुनिया भर के युवा के दिल को छुने का मेरे जिन्दगी में अवसर आएगा और होता क्या है किसी के पास जाता हूं बैठता हूं तो कोई न कोई पांच साथ मिनिट तो योगा के समझ में मेरे से सवाल जवाब करते ही करते हैं शाहिद ही दुनिया का कोई बड़ा नेता ऐसा होगा जिसने मेरे से योगा के समझ में चर्चा ना की हो और ये सारी दुनिया में मेरा अनु जो भी मिलता है, जहां भी बात करने का मोका मिलता है, वे वाइड लाइफ के विश्य में चर्चा करता है, एन्वार्मेंट के समन में चर्चा करता है, टाइगर, लायन, जीवस रुष्टी, और मैं हरान हूं कि लोगों की कितनी रूची होती है, Discovery ने इस कारकम को 165 देशों में उनकी भासा में प्रसासरित करने की योजना बनाई है आज जब परियावरन, ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज, एक वैश्विक मंथन का दोर चल रहा है मुझे आशा है कि ऐसे में ये कारकम, भारत का संदेश, भारत की परंपरा, भारत के समस्कार यात्रा में, प्रकृती की प्रती सम्वेदन सिल्ता, इन सारी भातों से विश्व को परिचित कराने में ये डिस्कवरी चैनल का ये एपिसोड बहुत मदद करेगा, ऐसा हमारा पक्का विश्वास बन गया है और हमाले भारत में ट्राइमेट जस्टीस और क्लीन एर्वार्मेट की दिशा में उठाये गए कदमों को अब लोग जानना चाहते हैं लेकिन एक और इंट्रेस्टिंग बात है, कुछ लोग संकोज के साथ में मुझे एक बात जरूर पूछते हैं कि मोधी जी बताइए, आप हिंदी बोल रहे थे और बेर ग्रिल्स हिंदी जानते नहीं है तो इतना तेजी से आपके भी समवात कैसे होता था? ये क्या बाद में एडिट किया हुआ है? ये इतना बार-बार शुटिंग हुआ है? क्या हुआ है? बड़ी जिग्यासा के साथ पूछते हैं देखिए इसमें कोई रहष्य नहीं है कई लोगों के मन में सवाल है तो मैं इस रहष्य को खोली देता हूँ वैसे वो रहष्य है ही नहीं रियालिटी तो यह है कि बेर ग्रिल्स के साथ बादचित में टेकनलोजी का भरपूर इस्तमाल किया गया जब मैं कुछ भी बोलता था तो तुरंत ही अंग्रेजी में साइमेंटेनियस अनुवाद होता था साइमेंटेनियस इंटर्पूर्टेशन होता था और बेर ग्रिल्स के कान में एक कॉडलेज छोटा से इंस्ट्रूमेंट लगा हुआ था तो मैं बोलता था हिंदी लेकिन उसको सुनाई देता था अंग्रेजी और उसके कारण समवाद बहुत आसान हो जाता था और टेक्नोलोजी की यही तो कमाल है इस शो के बाद बड़ी संख्या में लोग मुझे जीम कॉर्बेट नेसलर पार्क के विशह में चर्चार करते नजर आये हैं आप लोग भी नेचर और वाइड लाइफ प्रकूरती और जन्य जीवों से जुड़े स्थलों पर जरूर जाएं मैंने पहले भी कहा है मैं जरूर कहता हूं आपको आपने जीवन में नौर्थिस जरूर जाईए क्या प्रकूरती है वहाँ अब देखते ही रह जाएंगे आपकी भीतर का विस्तार हो जाएगा पन्दा अगस को लाल के लिए से मैंने आप सभी चाग्रक किया था कि अगले तीन वर्ष में कम से कम पन्दा स्थान और भारत के अंदर पन्दा स्थान और पूरी तरह 100% टूरीजम के लिए ही अईसे पंदरा स्थान पर जाएं देखें, अध्यन करें परिवार को लेके जाएं कुछ समय वहां बिताएं विवित्यताओं से भरा हुआ देश आपको भी ये विवित्यताओं एक शिख्षक के रूप में आपको भी भीतर से विवित्ताओं से भर देंगे आपका अपने जीवन का विस्तार होगा आपके चिंतन का विस्तार होगा और मुझे भरोसा कीजिए हिंदुस्तान के भीतर ही ऐसे स्थान है जहां से आप नई स्फूर्ती नया उत्सान, नया उमांग नई प्रेना लेकर के आएंगे और हो सकता है कुछ स्थानों पर तो बार बार जाने का मन आपको भी होगा आपके परिवार को भी होगा मेरे पहरे देश्वासियों भारत में परियावरन की कैर और कंसन यानि देखभाल की चिंता स्वाभाविक नजर आ रही है पिछले महिने मुझे देश में टाइगर सेंसस जारी करने का स्वाभागी मिला था क्या आप जानते हैं कि भारत में कितने बाग है भारत में बागों की आबादी 2967 है 2967 कुछ साल पहले इससे आधे भी बड़ी मुश्किल से थे हम बागों को लेकर 2010 में रूस के सैंस पिटरसबर्ग में टाइगर समीट हुआ था इसमें दुनिया में बागों की घरती संख्या को लेकर चिंता जाहिर करते हुए एक संकल्प लिया गया था यह संकल्प था 2022 2022 तक पूरी दुनिया में बागों की संख्या को दो गुना करना लेकिन यह न्यू इंडिया है हम लक्षों को जल्दी से जल्द पूरा करते हैं हमने 2019 में ही अपने हां टाइगर की संख्या दो गुनी कर ली भारत में सिर्फ बागों की संख्या ही नहीं बलकि प्रोटेक्टेड एरियाज और कॉम्यूनिटी रिजर्स की संक्या भी बड़ी है जब मैं बागों का डेटा रिलीज कर रहा था तो मुझे गुजरात के गीर के शेर की भी याद आई जब मैंने वहां मुख्यमंत्र का दाईत पर संभाला था तब गीर के जंगलों में शेरों का हैबिटाट शिकुट रहा था उनके संक्या कम होती जा रहा ही थी हमने गीर में एक के बाद एक कई कदम उठाए 2007 में वहां महिला गार्स को तैनात करने का फैसला लिया परियतन को बढ़ाने के लिए इंफरसक्चर में सुधार किये जब भी हम प्रकृति और वन्नी जीवों की बात करते हैं तो केवल कंजर्वेशन की ही बात करते हैं लेकिन अब हमें कंजर्वेशन से आगे बढ़कर कंपेशन को लेकर सोचना ही होगा हमारे सास्त्रों में इस विशे में भी बहुत अच्छा मारदसन मिला है सद्यों पहले हमारे सास्त्रों में हमने कहा है निर्वनों बद्धते व्याग्रों निर्व्याग्रम छिद्धते वनम तस्माद व्याग्रों वनम रक्षेत वनम व्याग्रम नपालियत जंगल काटकर उसे नस्ट कर देता है इसलिए वास्तों में बाग बन की रक्षा करता है नकी बन बाग की कितने उत्तम तरीके से विशेक को हमारे पुर्वजों ने समझाया है इसलिए हमें अपने वनों, बनोस्पतियों और वन्य जीवों का न केवल सवरक्षन करने की आवशकता है बलकि ऐसा वातावन भी बनाना होगा जिससे वे सही तरीके से फलफुल सकें मेरे पेहरे देशवासियों 11 सितंबर 1893 स्वामी विवेकानन जी का एत्यासिक भाषन कौन भूल सकता है पूरे विश्व की मानवजात को जगजोर करने वाला भारत का एक युवासन्यासी दुनिया के अंदर भारत की एक तेजस्वी पहचान छोड़कर के आ गया जिस गुलाम भारत के तरब दुनिया बड़ी विक्रुद भाव से देख रही थी उस दुनिया को 11 सितंबर 1893 स्वामी विवेकानन जैसे महापुरुष के शब्दों ने दुनिया को भारत की तरब देखने का नजर या बदलगने के मजबूर कर दिया था आईए स्वामी विवेकानन जी ने जिस भारत के रूप को देखा था स्वामी विवेकानन जी ने भारत के जिस सामर्त को जाना था हम उसे जीने की कोशिश करे हमारे भीतर है सब कुछ है आत्मे विस्वास के साथ चल पड़े मेरे पैरे देश वैसियों आप सभी को याद होगा कि 29 अगस को राष्ट्रिय खेल दिवस के रूप में मनाये जाता है इस अवसर पर हम देश भर में फिट इंडिया मुव्मेंट लॉंच करने वाले हैं खुद को फिट रखना है देश को फिट बनाना है हर एक के लिए बच्चे बुजूर्ग युवा महिला सब के लिए ये बड़ा इंट्रेस्टिंग अभियान होगा और ये आपको अपना होगा लेकिन उसकी बारी के आज मैं बताने नहीं जा रहा हूँ 29 अगस का इंतजार कीजिए मैं खुद उस दिन विस्तार से विशे में बताने वाला हूँ और आपको जोड़े बिना रहने वाला नहीं हो क्योंकि आपको मैं फिट देखना चाहता हूँ आपको फिटनेस के लिए जागुर्ट बनाना चाहता हूँ और फिट इंडिया के ल सब्सक्राइब और मुझे प्लास्टिक से मुक्ति पाने के लिए हम सब घर घर के बाहर सब जगा से पूरी ताकत से लगेंगे और मुझे पता है इन सारे अभियान सोशल मीडिया में तो धुम मचा देंगे आए एक नए उमंग नए संकल्प नए शक्ति के साथ चल पड़ मेरे प्यारे देश्वासियों आज मन की बात में इतना ही फिर मिलेंगे मैं आपकी बातों का आपके सुझावों का इंतजार करूँगा आईए हम सब मिल करके आज हांधी के दिवानों के सपनों का भारत बनाने के लिए गांधी के सपनों को साकार करने के लिए चल पड़े स्वानतह सुखाए भीतर के आनन को सेवा भावसे में प्रगट करते हुए चल पड़े बहुत बहुत धन्यवाद नमश्कार